Hello, good morning friends, I am Karan back with a new topic of seismology. तो आज हम पढ़ेंगे Earthquake के बारे में, Earthquake क्या होता है और कैसे फैलता है और डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेव। ठीक है, सबसे पहले हम पढ़ेंगे सिस्मोलॉजी के बारे में। What is seismology? Seismology होता क्या है? Seismology is the study of science in which we discuss about the earthquake and the elastic waves. Elastic waves means propagation of the waves like P wave, S wave and L wave. तो हम देखेंगे पी वेव, एस वेव और एल वेव है क्या। सबसे पहले हम देखते हैं Earthquake होता क्या है। Earthquake is a sudden movement और a jerk in the upper crust of the earth. ठीक है, जो हमारी अपर लेयर है, हमें पता है जैसे अपनी अर्थ की तीन लेयर होती हैं, क्रस्ट, मेंटल एंड कोर, जिसमें हमें पता है कि जो मेंटल हमारी लेयर है वो एक लिक्विड लेयर है, लिक्विड। ठीक है, उस लिक्विड लेयर के ऊपर हमारी जो क्रस्ट है वो फ्लोट करती है। ठीक है, ये लिक्विड के ऊपर ये हमारी क्रस्ट क्या है, फ्लोट करती है, तैरती है। ठीक है, तब जो इस क्रस्ट के अंदर जब सडन मूवमेंट आती है, मूवमेंट, ठीक है, ड्यू टू एंडोजीनियस फोर्सेस, कौन सी एंडोजीनियस फोर्सेस, ठीक है, ड्यू टू एंडोजीनियस फोर्सेस जब इसके अंदर कोई मूवमेंट आती है तब इसको बोलते हैं हम Earthquake. ठीक है, समटाइम ये क्या हो सकता है, एक्सोजीनियस की वजह से भी हो सकता है, जैसे कि due to collapse and the explosion. तो अब हम देखते हैं Earthquake फैलता कैसे है, इसके रीजन क्या क्या है। First one is the volcanic eruption. क्या है? Volcanic eruption. जैसे ही कोई ज्वालामुखी के अंदर कोई विस्फोट होता है, ठीक है, तब उससे क्या होता है कि हमारा जो अर्थ है वो काफ़ी ज़्यादा उसमें वाइब्रेशन आती हैं, तो जो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी है उस एनर्जी जो है अंदर से बाहर की तरफ ट्रांसफ़र होती है, तो उससे क्या आता है, Earthquake. जैसे अपना वोल्केनिक इरप्शन है उसके अंदर क्या है, मैग्मा है, ठीक है, मैग्मा क्या है, लिक्विड फॉर्म में है, उसके अंदर क्या है, रॉक्स हैं काफ़ी सारी, मैग्मा के ऊपर रॉक्स जो क्या फ्लोट कर रही हैं हमारी, ठीक है, उसमें काफ़ी ज़्यादा जो स्ट्रेस आएगा, जो मैग्मा है उसके अंदर जो एनर्जी की वजह से जो स्ट्रेस आएगा, उससे क्या होगा, जो उसके अपनी क्रस्ट में जो रॉक्स हैं वो ब्रेक होंगी या फिर मूवमेंट करेंगी। ठीक है, जो ये सडन मूवमेंट और जो ब्रेक डाउन होता है उससे ही क्या होता है, अपना Earthquake आता है। ठीक है, ये तो था first reason due to the volcanic eruption. उसके बाद क्या होता है अपना ग्लेशियल Earthquake. ठीक है, कौन सा, ग्लेशियल, जैसे कि हम बोल सकते हैं जो हिमखंड होते हैं, हिमखंड की मूवमेंट की वजह से। ठीक है, जब इसकी स्पीड, जो ग्लेशियल की जो मूवमेंट है, ग्लेशियर्स जो हैं उनकी मूवमेंट है वन किलोमीटर पर ईयर, कौन सा, वन किलोमीटर पर ईयर, अगर उससे ज़्यादा उसकी मूवमेंट होती है तो उस वजह से जो Earthquake आता है उसको हम बोलते हैं ग्लेशियल Earthquake. ठीक है, जो ग्रीनलैंड है, ग्रीनलैंड में सबसे ज़्यादा जो हमें देखे गए हैं ग्लेशियल Earthquake देखे गए हैं। ठीक है, उसके बाद है टेक्टोनिक अर्थक्वेक्स, ठीक है। टेक्टोनिक Earthquake सबसे इंपॉर्टेंट है। इसका रीजन क्या है, हमारा क्या है जो मेंटल के ऊपर जो क्रस्ट अपनी लेयर है, ठीक है, उस वो क्या है डिफरेंट प्लेट्स हैं अपने, जैसे ओशियंस की जो बेड्स हैं, ओशियन बेड्स पे जो प्लेट्स हैं और जितने भी अपने कंटिनेंट्स हैं उनकी प्लेट्स हैं, तो वो क्या है कंटिन्यू इन मोशन है वो, ठीक है। जब वो एक दूसरे से टकराती हैं या एक दूसरे से दूर जाती हैं तब उसकी वजह से क्या होता है कि a lot of vibration take place, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन होती है और काफ़ी ज़्यादा जो एनर्जी रिलीज होती है। तो वही एनर्जी जब वाइब्रेशंस की फॉर्म में, waves की फॉर्म में, कंपन की फॉर्म में जब अपने अर्थ के बाहर आती है तो उसको बोलते हैं टेक्टोनिक Earthquake, ठीक है। उसके बाद ये तो थे मेजर रीजन। उसके बाद क्या है मैन मेड, जैसे कि कोलैप्स। कोलैप्स में क्या है, कोई हम काफ़ी ज़्यादा जैसे बिल्डिंग गिरती है या फिर कुछ हम जैसे या बोल सकते हैं उल्कापाती टाइप में, मतलब कि कोई ऊपर से एस्ट्रॉइड जो टकराता है अर्थ से, तो इस कोलैप्स में, कोलैप्स की वजह से जो बनता है Earthquake उसको बोलते हैं Earthquake ड्यू टू कोलैप्स, ठीक है। उसके बाद क्या आता है एक्सप्लोजन। आपने कभी देखा होगा कि जैसे अपने जितने भी माउंटेन्स हैं, पहाड़ हैं, जितने भी रॉक्स हैं अपनी, तो उसके से हम जो स्टोन या पत्थर निकालते हैं उसमें हम एक्सप्लोजन करते हैं। और कई बार क्या होता है हम न्यूक्लियर एक्सप्लोजन करते हैं फॉर एक्सपेरिमेंट, ठीक है। तो ड्यू टू these explosions जो हमारा Earthquake आता है उसको बोलते हैं एक्सप्लोजन Earthquake, ठीक है। यहाँ मैंने एक टर्म लिखी है फॉल्ट, ठीक है। फॉल्ट क्या होता है इन geography, जैसे हमारे रॉक्स हैं, रॉक्स के बीच में क्या होता है कोई दरार आ जाती है, जैसे दो रॉक्स हैं, ठीक है, ये जो इनके अंदर जो कंटिन्यूटी डिसकंटिन्यूटी जो आती है इसके अंदर, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम फॉल्ट, ठीक है। Discontinuity in the volume of rock, जैसे कोई एक रॉक है उसके अंदर किसी वॉल्यूम में जो उसमें डिसकंटिन्यूटी आ गई तो उसको बोलते हैं फॉल्ट। उसके बाद हम जो Earthquake है उसको हम मेजर कैसे करते हैं, मेजर कैसे करते हैं हम, एक इंस्ट्रूमेंट है जिसकी हेल्प से हम मेजर करते हैं, that is seismometer. कौन सा है, सिस्मोमीटर, ठीक है। We measure the earthquake with the help of seismometer, ठीक है। और जो इसके मापने के जो स्केल हैं वो हम मेजर जो स्केल हैं वो दो हैं, one is Richter scale and another one is Rossi Forel scale, ठीक है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि रिक्टर स्केल क्या है, this is the scale by which we measure the earthquake, ठीक है। And what is Rossi Forel scale, ये भी हमारा क्या है जिसकी हेल्प से हम Earthquake को मेजर करते हैं, ठीक है। उसके बाद जब ये Earthquake है अंदर, मतलब कि समुंदर के अंदर आता है, पानी के अंदर आता है, ओशियंस के अंदर आता है, तो उसको हम बोलते हैं सुनामी, ठीक है, सुनामी। जब ये जो फोकस है, जो इसका भूकंप का मतलब Earthquake का जो फोकस है वो अपना समंदर के अंदर होता है, तो उसको हम बोलते हैं सुनामी, ठीक है। सुनामी क्या है, अपना एक जापानी वर्ड है, कौन सा है, जापानी वर्ड सुनामी, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ Earthquake कैसे होता है। Earthquake में एक पॉइंट आता है फोकस। फोकस क्या होता है, जहाँ पे Earthquake स्टार्ट होता है, मतलब कि जो फर्स्ट पॉइंट है, फर्स्ट पॉइंट जहाँ पे एक्सपीरियंस मतलब Earthquake एक्सपीरियंस होता है वो that is focus, ठीक है। ये फोकस क्या होता है, अपना लेयर के अंदर, ठीक है, लेयर के अंदर होता है ये। जो अपना फोकस क्या है, जैसे ये अपने सपोज करो क्रस्ट है, ठीक है, जो ये क्रस्ट के अंदर नीचे जो ये पॉइंट है दैट इज फोकस. यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले जो अपना Earthquake होगा फील होगा यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल इसके परपेंडिकुलर, बिल्कुल इसके 90 डिग्री पे जो क्रस्ट पे, मतलब कि जो अपने सरफेस पे जो पॉइंट आएगा that is known as the epicentre, ठीक है, कौन सा? एपीसेंटर। जैसे ये फोकस है, फोकस से क्या होगा कि जो इसकी waves हैं, अपनी जो वाइब्रेशंस हैं वो सभी डायरेक्शंस में स्प्रेड होंगी। तो ये जो पॉइंट है इसके बिल्कुल जो 90 डिग्री पे जो जाएगा वहाँ पे क्या होगा, एपीसेंटर। यही पॉइंट है जो अर्थ पे सबसे पहले जहाँ पे अपना क्या है Earthquake फील होता है, और यही जो पॉइंट है इसी के आसपास सबसे ज़्यादा जो डिस्ट्रक्शन होती है अपनी, मतलब सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है यहीं पे होता है, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ते हैं waves फैलता कैसे है, ठीक है। हम इसको पढ़ेंगे दो टाइप की waves में। एक होती है हमारी बॉडी वेव, जो क्या है कि अर्थ जो क्रस्ट है, क्रस्ट के अंदर जो चलती हैं, ठीक है, क्रस्ट के जो अंदर चलती हैं वो होती हैं बॉडी वेव, और दूसरी होती हैं अपनी सरफेस waves, ठीक है, दूसरी कौन सी होती हैं, सरफेस वेव। तो पहले बताता हूँ जो बॉडी वेव है, बॉडी वेव में, बॉडी वेव में भी क्या है, दो वेव हैं। पी वेव जिसको हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव, कौन सी, लॉन्गिट्यूडनल, और दूसरी है अपनी एस वेव या उनको बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव, कौन सी, ट्रांसवर्स वेव, ठीक है। इसके अलावा हमारी तीसरी है जो एल वेव, वो एल वेव किस में आती है, हमारी सरफेस वेव के अंदर, ठीक है। सरफेस वेव हम आगे पढ़ेंगे, पहले हम देखते हैं P wave and S wave, ठीक है। तो पी वेव मैं पहले देखता हूँ, पी वेव कौन सी होती है, जो अपना सिस्मोमीटर है, जो सिस्मोमीटर पे जो ग्राफ हमारा बनता है सिस्मोग्राफ, उस पे जो सबसे पहले जो नोट की जाती हैं वो होती हैं अपनी पी वेव। ये क्या है, सबसे फास्टेस्ट, ठीक है। जैसे अपना ये एक ग्राफ है, इसके ऊपर जो आएंगी सबसे पहले कौन सी आएंगी, पी वेव, ठीक है। उसके बाद जो अपने ग्राफ के ऊपर आएंगी वो आएंगी एस वेव, और जो सबसे लास्ट में आएंगी वो कौन सी आएंगी, एल वेव, ठीक है। पी वेव जो है वो क्या है, अपनी सबसे फास्टेस्ट वेव है, ठीक है। और जो एस वेव है वो सेकंड फास्टेस्ट, मतलब कि पी वेव के बाद जो हमारे ग्राफ के ऊपर आती हैं वो एस वेव आती हैं, ठीक है। और एस के बाद जो आती है हमारी एल वेव आती है, ठीक है दोस्तों। जो पी वेव है they travel in the all medium, मतलब सॉलिड लिक्विड एंड गैस। जो पी वेव है वो सभी प्रकार के मीडियम में दे कैन ट्रैवल इजली, ठीक है। और जो एस वेव है they only move in the solid material, ठीक है। जो एस वेव है, एस से याद रखना, S only can travel in the solid material, ठीक है, एस वेव। उसके बाद जो पी वेव है उनका नेचर कैसा है, कंप्रेशनल, मतलब हमने देखा होगा कि हमने waves पढ़े हैं इस टाइप से, फिर ये क्या करेंगी, ऐसे एक्सपेंड होंगी, फिर उसके बाद क्या होंगी, कंप्रेस होंगी, फिर उसके बाद एक्सपेंड होंगी। इस टाइप से जो इनका मूवमेंट है, कंप्रेस एक्सपेंड, कंप्रेस एक्सपेंड, ठीक है, पुश पुल मूवमेंट में ये चलती हैं। कौन सी पी वेव कभी पुश करेंगी कभी पुल करेंगी, इस टाइप से जो waves हैं वो चलती हैं। उसके बाद आती हैं अपनी एस वेव। एस वेव जो चलती हैं वो कैसे होती हैं, वो इस टाइप से चलती हैं, ठीक है, इस टाइप से जो एस वेव हैं इस टाइप से चलती हैं। उनका जो मोशन क्या है, perpendicular to the direction of P wave. जो अपने जो ये फोर्स एग्जर्ट करती हैं वो perpendicular to the direction of P wave, ठीक है, इस टाइप से। अब हम चलते हैं एल वेव के पास, ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्या है, एल वेव। तो दोस्तों अपनी जो सिस्मोग्राफ पे जो सबसे लास्ट में जो हमें मिलती हैं वो होती हैं अपनी सरफेस वेव और एल वेव, ठीक है। ये कहाँ पे ट्रैवल करती हैं, the surface waves travels around the earth surface, ठीक है। जो अर्थ का जो सरफेस है, जो क्रस्ट की अपर, बिल्कुल अपर लेयर जो है वहां पे ये ट्रैवल करती हैं, ठीक है। Third to reach on the graph, मतलब जो हमारा जो ग्राफ है सिस्मोग्राफ, ठीक है, जहां पे हम मेजर करते हैं वहां पे सबसे लास्ट में हमें मिलती हैं L wave mean surface wave, ठीक है। और जब हमारा क्वेश्चन आता है, जब हमारा क्वेश्चन आता है कि सबसे वायलेंट एंड सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव वेव कौन सी है, तो हमारी एल वेव ही सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती है, ठीक है। अब हमें दो पॉइंट हमें याद रखने हैं। सबसे ज़्यादा एक तो डिस्ट्रक्शन कहाँ पे होती है, that is epicentre. कहाँ पे होती है, एपी सेंटर पे, ठीक है, फर्स्ट वन। दूसरा जो सबसे ज़्यादा जो डिस्ट्रक्शन जो क्रिएट करती हैं वेव वो कौन सी है, एल वेव, ठीक है, एल वेव, ठीक है। तो ये दो पॉइंट बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे, one is epicentre and second one is L wave. L wave most violent and destructive, ठीक है, होती कहाँ पे है, नियर द सरफेस, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा आज का जो टॉपिक था ये था earthquakes के बारे में। Thanks for watching my video.